आखिर डुबाई के पास इतनी सारी सूपर कार क्यों हैं? हमारे इंडिया में इतनी सारी सूपर कार और लगजरी कार सड़क पर बहुत कम देखने को क्यों मिलती हैं? क्या भारत की सरकार लोगों का पैसा टैक्स के जरीए खा जाती है? अगर आप कभी डुबाई में घूमने जाओगे तो आपको सड़क पर यहां वहां लेंबोर्गिनी और लगजरी कार ही दिखेंगी दर असल डुबाई के पास इतनी सारी लगजरी और सूपर कार इसलिए हैं क्योंकि डुबाई लगजरी कारों और उनके मालिकों के लिए ही बना है डुबाई में सरकार को एक भी रुपिय टैक्स में देना नहीं पड़ता और डुबाई की सडकों में एक भी गड़ा आपको देखने को नहीं मिलेगा जिससे आप अपनी सूपर कार को सडक पर आराम से दोडा सकते हो जबकि इंडिया की सडकों के गड़े में गिरने पर बंदा गायब हो जाता है और इंडिया में जो भी विकास हो रहा है दारू में ही हो रहा है